प्रिय मित्रों, आज हम सीता माता के जन्म की पौराणिक कथा को सुनाएंगे। मेरे द्वारा कही गई कथा आपको अगर अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। माता सीता के जन्म के संबंध में दो पौराणिक कहानियां प्रचलित है। पहली कथा के अनुसार मिथिला राज्य में भयंकर सूखा पड़ गया था, जिसे देख राजा जनक बहुत परेशान थे। तब इस समस्या से निजात पाने के लिए एक ऋषि उन्हें एक ऋषि ने यज्ञ करने और फिर यज्ञ की समाप्ति होने पर धरती पर हल चलाने का सुझाव दिया। राजा जनक के ऋषि के सुझाव के अनुसार महान यज्ञ करवाया गया और अंत में जब धरती को जोतना शुरू किए जनक ऋषि, वे हल जोत ही रहे थे कि अचानक उन्हें धरती में से सोने की डलिया में मिट्टी में लिपटी हुई एक सुंदर कन्या दिखी। उन्होंने उस कन्या को उठाकर हाथों में लिया। कन्या का स्पर्श होते ही उन्हें पिता के प्रेम की अनुभूति हुई, क्योंकि राजा जनक को कोई संतान नहीं थी, इसलिए उन्होंने उस कन्या को अपनी पुत्री बनाने का निर्णय लिया और उसे सीता का नाम दिया। एक अन्य पौराणिक कथा के अनुसार माता सीता कोई और नहीं बल्कि लंकापति रावण और उनकी पत्नी मंदोदरी की पुत्री थी। यह कथा तो थोड़ा हैरान करने वाली है, परंतु कई ग्रंथ इसे सत्य मानते हैं। इस पौराणिक कथा के अनुसार सीता जी वेदवती नाम की एक स्त्री का पुनर्जन्म थी। वेदवती भगवान विष्णु की परम भक्त थी और वह अब पति के रूप में विष्णु को पाना चाहती थी और ऐसा करने के लिए उसने कठोर तपस्या की। कहा जाता है कि एक दिन रावण वहां से निकल रहा था जहां वह वेदवती तपस्या कर रही थी। उन उसकी सुंदरता देखकर रावण मोहित हो गया और वेदवती को अपने साथ चलने के लिए कहा, लेकिन वेदवती ने साफ इनकार कर दिया। यह देखकर रावण क्रोधित हो उठा। उसने वेदवती के साथ दुर्व्यवहार करना चाहा, किंतु रावण के स्पर्श करते ही वेदवती ने स्वयं को भस्म कर लिया। परंतु उससे पहले उसने रावण को यह श्राप दिया कि वह रावण की पुत्री के रूप में जन्म लेगी और उसकी ही मृत्यु का वो कारण बनेगी। कहा जाता है कि कुछ समय के बाद रावण की पत्नी मंदोदरी ने एक कन्या को जन्म दिया, लेकिन वेदवती के श्राप के डर से रावण ने उस कन्या को स्वीकार नहीं किया और जन्म लेते ही उसे सागर में फेंक दिया। सागर की देवी वरुणी ने उस कन्या को धरती की देवी पृथ्वी को सौंप दिया और पृथ्वी की ही गोद में बसी इस कन्या को पिता के रूप में राजा जनक और सुनैना माँ से प्यार मिला और बाद में वही सीता रावण के मृत्यु का कारण बनी। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छा लगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय।